नमस्कार, आप देख रहे हैं gstv news और अंदर की बात के साथ मैं हूं ध्वनि। अहमदाबाद के बाद अब राजकोट में भी यंगस्टर्स लापरवाह हो गए हैं। राजकोट के रैया टेलीफोन एक्सचेंज के पास सोमनाथ सोसाइटी में एक लापरवाह कार चालक का आतंक देखने को मिला। क्या है पूरा मामला, देखते हैं स्पेशल रिपोर्ट अंदर की बात में।
अहमदाबाद के बाद राजकोट में भी यंगस्टर लापरवाह हो गए हैं। राजकोट के रैया टेलीफोन एक्सचेंज के पास सोमनाथ सोसाइटी में एक लापरवाह कार चालक का आतंक देखने को मिला। अठारह साल के युवक ने सोमनाथ सोसाइटी में तीन बाइक और एक सब्जी की लोरी को टक्कर मार दी। हादसे में लोरी चालक गंभीर रूप से घायल हो गया। बाद में घायल को तुरंत अस्पताल पहुंचाया गया, लेकिन इस हादसे से स्थानिक लोगों में गुस्सा फैल गया है। दुर्घटना के समय कार केवल नाम का युवक चला रहा था और कार का मालिक राजू नाम का युवक है। अभी फिलहाल पुलिस ने लापरवाह कार चालक को हिरासत में ले लिया है।
અહીંયા મદદમાં તાત્કાલિક આવ્યો તો જોયું તો ગાડી અહીંયા એક્સિડન્ટ થયેલી છે. અમે એના ફોટા બોટા ને બધું પાડ્યું, જોયું અને બીજી પીસીઆર વાળા જે લઈ ગયા છે ને એમને કોન્સ્ટેબલનો કોન્ટેક્ટ કરીને પૂછ્યું, ભાઈ શું થયું? તો કે છોકરા એને પોલીસ લઈ ગયા છે, આપણે યુનિવર્સિટી પોલીસ સ્ટેશન.
इस मामले में एक बड़ा खुलासा हुआ है। कार में मालिक राजू ने कार केबल को चलाने दी थी। यह कार केवल रमेश गानोलिया नाम का अठारह साल का युवक ही चला रहा था और उसके पास लाइसेंस भी नहीं है। ऐसे में सीधा सवाल यह सामने आता है कि हादसे में कार ने तीन बाइक और एक लोरी को टक्कर मारी। अगर किसी की जान चली जाती तो इसका जिम्मेदार कौन होता? यह एक सबसे बड़ा सवाल है। तो दूसरी ओर यह भी देखना होगा कि इस मामले में स्थानीय पुलिस और प्रशासन क्या कार्यवाही करेगा। Bureau report, G S T V.
Gujarat के पच्चीस साल की रेप पीड़िता युवती को सुप्रीम कोर्ट ने गर्भपात की स्वीकृति प्रदान कर दी है। गर्भपात जैसे गंभीर मामले में हाईकोर्ट की तरफ से लंबे स्थगन और सुनवाई में देरी को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने कड़ी टिप्पणी की है और पूछा है कि आखिर गुजरात हाईकोर्ट में क्या हो रहा है। देखते हैं खास रिपोर्ट अंदर की बात में। सुप्रीम कोर्ट ने गुजरात की सत्ताईस सप्ताह की गर्भवती को मेडिकल गर्भपात कराने की अनुमति दे दी है। पीड़िता के साथ शादी का झूठा झांसा देकर दुष्कर्म किया गया था। न्यायमूर्ति बीवी नागरत्ना और न्यायमूर्ति उज्जवल भुइया की पीठ ने घरेलू सहायिका के रूप में काम करने वाली पीड़िता द्वारा मांगी गई राहत को मंजूरी दे दी है और उसे चिकित्सा प्रक्रिया के लिए अस्पताल में उपस्थित होने के लिए भी कहा गया है। इससे पहले सुप्रीम कोर्ट इस पूरे मामले में गुजरात हाईकोर्ट के रवैये पर टिप्पणी की और कहा, पूछा कि गुजरात हाईकोर्ट में क्या हो रहा है। गुजरात की पच्चीस साल की रेप पीड़िता गर्भवती ने अबॉर्शन के लिए गुजरात हाईकोर्ट से अनुमति मांगी थी। गुजरात हाईकोर्ट ने पीड़िता की अर्जी को सत्रह अगस्त को खारिज कर दिया था। इसके बाद पीड़िता ने सुप्रीम कोर्ट में अर्जी लगाई थी। उन्नीस अगस्त को छुट्टी होने बाद भी जस्टिस बीवी नागरत्ना ने सुनवाई करते हुए कहा था कि ऐसे मामले में जब एक एक दिन अहम होता है तो फिर सुनवाई की तारीख क्यों टाली गई? Bureau report G S T V.
Telangana के मुख्यमंत्री के सी आर ने आगामी चुनाव में सीटों को जीतने की भविष्यवाणी की है। क्या है मामला, देखते हैं रिपोर्ट अंदर की बात में।
बी आर एस के अध्यक्ष और तेलंगाना के सी एम के सी आर ने आगामी चुनाव के लिए बी आर एस के एक सौ पंद्रह उम्मीदवारों की सूची जारी की है। इस लिस्ट में सात प्रत्याशी बदले गए हैं। सी एम के सी आर दो सीटों गजवेल और कामारेड्डी से चुनाव लड़ेंगे। तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव ने लिस्ट जारी करते हुए कहा कि हम सोलह अक्टूबर को वारंगल में अपना पार्टी का घोषणा पत्र जारी करेंगे। जो कोई भी पार्टी विरोधी गतिविधियों में लिप्त पाया जाएगा उसे पार्टी से बाहर कर दिया जाएगा। सी एम के सी आर ने आगामी चुनाव में पचानवे एक सौ पाँच सीटें जीतने की भविष्यवाणी की है। राज्य सरकार में मंत्री और सी एम के बेटे के टी आर सिरसिला से चुनाव लड़ेंगे। तेलंगाना की एक सौ उन्नीस सदस्यीय विधानसभा के लिए इस साल के अंत में चुनाव होने हैं। बी आर एस ने चुनाव की तारीखों की घोषणा से पहले ही लिस्ट जारी कर दी है। बी आर एस की ओर से जारी की गई इस लिस्ट में सिरपुर से कोनेरू कोनप्पा, चैनूर से बालका सुमन, बेलमपल्ली से दुर्गम चिनैया, मंचिरिल से नदीपल्ली दिवाकर राव, आसिफाबाद से कोवा लक्ष्मी को टिकट दिया गया है। Bureau report G S T V.
Lucknow में समाजवादी पार्टी के नेता स्वामी प्रसाद मौर्य पर वकील की वेशभूषा में आए एक व्यक्ति ने जूता फेंका है। बाद में मौर्य के समर्थकों ने हमलावर की जमकर पिटाई की और फिर पुलिस के हवाले कर दिया। क्या है मामला, देखते हैं रिपोर्ट अंदर की बात में।
समाजवादी पार्टी के ओ बी सी महासम्मेलन के दौरान स्वामी प्रसाद मौर्य पर जूता फेंका गया है। वकील के भेष में आए आकाश सोनी नाम के शख्स ने यह जूता स्वामी प्रसाद पर फेंका। मौके पर मौजूद सपा और मौर्य समर्थकों ने हमलावर को पकड़ लिया और जमकर पीटा। इसका एक वीडियो भी सामने आया है जिसमें लोग आरोपी शख्स को लात, घूंसों और बेल्ट से पीटते हुए नजर आ रहे हैं। इसके बाद आरोपी को लोगों ने पुलिस के हवाले कर दिया। आपको बता दें कि रामचरितमानस के खिलाफ बयान देने के बाद विवादों में आए स्वामी प्रसाद मौर्य पर इसी साल ही फरवरी में भी काली स्याही फेंकी गई थी। जैसे ही काफिला वहां पहुंचा तो फूल माला देकर स्वामी प्रसाद मौर्य वहां रुक गए और माला लेकर खड़े लोगों ने उन पर स्याही फेंक दी और काले झंडे दिखाए। इससे पहले सपा के इस्तीफा देकर बी जे पी में शामिल हुए दारा सिंह चौहान पर भी काली स्याही फेंकी गई थी। रविवार को विधानसभा क्षेत्र में चुनाव प्रचार के लिए निकले थे। इस दौरान उन पर स्याही फेंकी गई। ये घटना गोपागंज थाना क्षेत्र के अदरी मोहल्ले की है। Bureau report, G S T V.
भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड बी सी सी आई ने एशिया कप दो हज़ार तेईस के लिए अपनी टीम का ऐलान कर दिया है।
यह टूर्नामेंट तीस अगस्त से सत्रह सितंबर तक खेला जाएगा। टीम इंडिया में किसकी हुई सरप्राइज एंट्री, किसको मिली जगह, देखते हैं स्पोर्ट्स रिपोर्ट अंदर के बाद।
एशिया कप दो हज़ार तेईस को लेकर भारतीय cricket control board B C C I ने अपनी टीम का ऐलान कर दिया है। अजीत अगरकर ने दिल्ली में टीम की घोषणा की। इस दौरान रोहित शर्मा भी मौजूद रहे। सत्तर सदस्यीय टीम की कप्तानी रोहित शर्मा के हाथों में रहेगी। भारतीय टीम में के एल राहुल, जसप्रीत बुमराह और श्रेयस अय्यर की वापसी हुई है। युवा बल्लेबाज तिलक वर्मा को भी टीम में मौका मिला है। वहीं संजू सैमसन को स्क्वाड में जगह नहीं मिली। हार्दिक पंड्या की कप्तानी पर सवाल खड़े हो रहे थे, लेकिन उन्हें उपकप्तान के तौर पर बरकरार रखा गया है। रोहित शर्मा की कप्तानी में भारतीय टीम एशिया कप में अपना पहला मैच दो सितंबर को खेलेगी। यह मुकाबला पाकिस्तान के खिलाफ श्रीलंका में केडी में होगा। इसके बाद भारतीय दूसरा ग्रुप मैच नेपाल के खिलाफ चार सितंबर को खेलेगी। एशिया कप में भारत, पाकिस्तान और नेपाल एक ही ग्रुप ए में है। बता दें कि एशिया कप पाकिस्तान की मेजबानी में हाइब्रिड मॉडल के आधार पर खेला जा रहा है। एशिया कप में फाइनल समेत कुल तेरह मैच होने हैं। इसमें से चार मैच पाकिस्तान में होंगे, जबकि फाइनल समेत बाकी नौ मुकाबले श्रीलंका में रखे गए हैं। Bureau report, G S T V.
राजनेता बन गए हैं आर बी आई के पूर्व गवर्नर रघुराम राजन। किसी और की तरफ से कर रहे पीछे से वार, ऐसा क्यों बोले केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव? क्यों रघुराम राजन पर किया अश्विनी वैष्णव ने हमला? देखते हैं रिपोर्ट अंदर की बात में।
केंद्रीय रेल, इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री अश्विनी वैष्णव ने भारतीय रिजर्व बैंक आर बी आई के पूर्व गवर्नर रघुराम राजन को ऐसा राजनीतिज्ञ करार दिया है जो पीछे से किसी की और की तरफ से वार कर रहे हैं। वैष्णव की यह टिप्पणी रघुराम राजन के उस कथित बयान को लेकर आई जिसमें पूर्व आर बी आई गवर्नर ने कहा था कि Bharat production link incentive P L I योजना के तहत मोबाइल फोन का निर्माण नहीं कर रहा है, बल्कि केवल उन्हें असेंबल कर रहा है। अश्विनी वैष्णव ने कहा, जब अच्छे अर्थशास्त्री राजनेता बन जाते हैं तो वे अपनी आर्थिक समझ को खो देते हैं। रघुराम राजन एक राजनेता बन गए हैं, अब उन्हें खुलकर सामने आना चाहिए, चुनाव लड़ना चाहिए, चुनाव कराना चाहिए और राजनीतिक गतिविधियों में भाग लेना चाहिए। पीछे से वार कोई अच्छी बात नहीं है, वह किसी और की ओर से शैडो बॉक्सिंग करने की कोशिश कर रहे हैं। अश्विनी वैष्णव ने कहा कि अगले दो वर्षों में भारत इलेक्ट्रॉनिक्स विनिर्माण में तीस प्रतिशत से अधिक बढ़ोतरी हासिल करेगा। उन्होंने बताया कि इसके अलावा तीन कंपनियां जल्द ही दुनिया के लिए महत्वपूर्ण मोबाइल फोन कंपोनेंट निर्माण करेंगी। Bureau report.